Hello everyone and welcome back once again. देखिए, आज जो हम कवर करने वाले हैं वो class 12 की जो इंग्लिश की Vistas book है, इस Vistas book से हम आज ये Chapter no. 5 कवर करेंगे, जो कि है should wizard hit Mommy. Wizard का मतलब क्या होता है? विजर्ड का मतलब होता है जादूगर। तो क्या जादूगर को मम्मा को मारना चाहिए? तो देखो, आपको ये क्वेश्चन की फॉर्म में ये आपको चैप्टर का नाम दिया गया है। अब भाई क्यों मारेगा जादूगर मम्मा को, तो मैं अभी आपको कुछ नहीं बताऊंगी, हम स्टोरी रीड आउट करेंगे, फिर ही हम इस सस्पेंस से पर्दा उठाएंगे कि आखिरकार ये हेडिंग क्यों दी गई है। इस, इस चैप्टर को लिखने वाले राइटर का नाम जो है वो आपको यहाँ पर दे रखा है, and he is John Updike. तो देखिए यहाँ आपको क्या बता रखा है। Here is a story about the world view of a little child and the difficult moral questions she raises during the story session with her father. देखो, अगर आपने कभी ना टेलीविजन पे एक एडवर्टीजमेंट आती होती थी जिसमें आता था बेसिकली, अब भी आता होगा, कि जिससे एक छोटी सी बच्ची जो होती है वो अपनी मदर से पूछती होती है कि फरवरी में 28 डेज ही क्यों होते हैं। शायद आपने इस तरीके की एक एडवर्टीजमेंट देखी हो। तो ये जो स्टोरी है ना वो बेसिकली ना कुछ इस तरीके की ही है कि इसमें एक छोटी सी बच्ची है जिसका समाज के प्रति, वर्ल्ड के प्रति, संसार के प्रति क्या दृष्टिकोण है उसको व्यक्त किया गया है। कुछ अपने फादर से वो मॉरल क्वेश्चंस पूछती है, मतलब कुछ नैतिक सवाल पूछती है जो कि उसके फादर जब उसे स्टोरी सुनाते हैं तो इन बिटवीन वो क्वेश्चंस रेज करती है। होता ना कि बच्चे बहुत ही अजीब से सवाल करते होते हैं, तो यहाँ पर इस स्टोरी में भी ऐसा ही कुछ है। तो that means थोड़ा सा हिंट हमें मिल गया कि शायद उसके फादर जो स्टोरी सुना रहे हैं ना उसमें शायद इस जादूगर का जिक्र है, जिसकी वजह से उसने ये एक स्वीट सा क्वेश्चन पूछा है कि क्या विजर्ड को मम्मा को नहीं मारना चाहिए था। तो देखते हैं कि हमारी स्टोरी में हमें और क्या एक्सप्लेन करते हैं। इन दी इवनिंग्स, इवनिंग का मतलब होता है शाम, and for Saturday naps. Naps का मतलब क्या होता है? नैप का मतलब होता है कि छोटी सी झपकी या छोटी सी नींद जो ली जाती होती है दिन के वक्त बेसिकली, तो उसे हम नैप कह देते हैं। तो in the evening and for Saturday naps like today's. अब एक और चीज आपको पता चल रहा है कि ये जो स्टोरी है वो कौन से दिन की है, वो सैटरडे की है, ठीक है, क्योंकि लिखा है ना for Saturday naps like today's, तो आमतौर पर क्या हुआ करता था, Jack told his daughter Jo a story out of his head. तो देखो यहाँ आपको ये बता रहे हैं कि जैक नाम का एक इंडिविजुअल है, मतलब फादर का नाम जैक है और डॉटर का नाम, बेटी का नाम जो है। तो जैक अपनी बेटी जो को हर शाम और आज की ही तरह हर सैटरडे को कहानी सुनाया करता था, स्टोरी सुनाया करता था। आउट ऑफ हिज हेड का मतलब है एक तरीके से कि अपनी इमेजिनेशन के बेसिस पर, मतलब मन घड़ंत कहानी सुनाया करता था। दिस कस्टम, अब कस्टम का मतलब क्या होता है, प्रथा। तो this custom began when she was two. तो ये जो सिलसिला था कहानी सुनाने वाला वो कब शुरू हुआ था, वे जब वो दो साल की थी। शी मतलब यहाँ पर ये जो के लिए प्रोनाउन यूज हुआ है। तो जब उसकी बेटी दो साल की थी उस वक्त ये कहानी सुनाने का सिलसिला शुरू हुआ था। And was nearly and itself was itself now nearly two years old. और अब वो दो साल पहले की मतलब कहानी हो चुकी है, मतलब अब जो जो है वो कितने सालों की हो गई है, वो अब चार सालों की हो चुकी है। मतलब इस कस्टम को, इस कहानी सुनाने की प्रथा को दो साल बीत चुके हैं। And his head felt empty. अब हिज फादर के लिए यूज होगा ना ये प्रोनाउन, तो अब मतलब सिंपल सी बात कि दो साल हो गए हैं जैक को कहानी सुनाते सुनाते, अब उसका दिमाग जो है वो खाली हो चुका है। मतलब अब उसे समझ में नहीं आता कि अब मैं नई नई कहानी रोज रोज कहाँ से लेकर आऊं और कितनी नई कहानियां सुनाऊं अपनी बेटी को। तो ईच न्यू स्टोरी, अब और आगे आपको क्या बता रहे हैं, हर नई कहानी जो वो अपनी बेटी को सुनाया करता था was a slight variation. Slight का मतलब होता है थोड़ा सा और वेरिएशन का मतलब होता है डिफरेंट। तो ऑफ अ बेसिक टेल मतलब जो बेसिक कहानी वो सुनाया करता था, तो मेन कहानी तो मेन स्टोरी तो वही रहती होती थी, सिर्फ हल्का फुल्का सा उसमें थोड़ा बहुत सा डिफरेंस देखने को मिलता था। तो अब आपको थोड़े से ना हाईलाइट बता रखे हैं स्टोरी के कि कैसे होता था। ए स्मॉल क्रिएचर, मतलब हमेशा हर बार जैक की जो कहानी शुरू होती थी वो शुरू होती थी एक छोटे से प्राणी को लेकर या एक छोटे से जीव जंतु को लेकर कि एक छोटा सा क्रिएचर है। यूजुअली नेम्ड, यूजुअली मतलब आमतौर पर जिसका नाम जो हुआ करता था ना वो रॉजर हुआ करता था। रॉजर के बाद वो और एड ऑन कर दिया कर देता था, या रॉजर फिश या रॉजर स्क्विरल या रॉजर चिपमंक। हैड सम प्रॉब्लम, और हो, होता क्या था कि उनको कोई ना कोई प्रॉब्लम है, कोई ना कोई परेशानी है। Went with it to the wise old owl, तो वो अपनी उस प्रॉब्लम को लेकर किसके पास जाया करते थे, वो एक समझदार बुजुर्ग उल्लू के पास जाया करते थे। And the owl told him to go to the wizard, और जो वो उल्लू हुआ करता था वो उन्हें एक जादूगर के पास जाने के लिए कह देता था। And the wizard performed a magic spell that solve the problem, और जो वो जादूगर होता था वो कोई जादुई मंत्र मारता था और क्या होता था, उनकी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती थी, ठीक है। लेकिन अब वो जादुई मंत्र बोलने के बदले में क्या करता था, demanding in payment a number of pennies. Pennies का मतलब होता है मनी, पैसा। तो नंबर ऑफ पेनीज मतलब वो काफी पैसा डिमांड किया करता था, greater than the number that Roger creature had, मतलब ज्यादा पैसे मांगा करता था जो कि एक्चुअली उस रॉजर क्रिएचर, जो, जो भी नाम जैक यूज किया करता था, चाहे वो रॉजर फिश था, चाहे वो रॉजर स्क्वेरल था, जो भी था, उस क्रिएचर के पास जितने पैसे हुआ करते थे ना, उससे ज्यादा के पैसे वो विजर्ड, वो जादूगर डिमांड किया करता था, ठीक है। तो अब पैसे की कमी हो जाती थी तो बेचारा रॉजर क्या करे, तो होता क्या था, but in the same breath, लेकिन उसी सांस में, या हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि उसी वक्त वो जो विजर्ड होता था वो क्या कहता था, directing the animal to a place where the extra pennies could be found. मतलब वो ना उन्हें वो जगह भी बता दिया करता था कि यहाँ पर ना पैसे पड़े हैं, जाओ वहाँ से पैसे उठा लो और फिर तुम मुझे मेरी पेमेंट कर देना, ठीक है। तो क्या हुआ, then Roger was so happy. तो ये सुनकर या ये जानकर कि हाँ उसने अपनी पेमेंट भी अब कर देगा वो, तो रॉजर क्रिएचर जो हुआ करता था वो काफी खुश हो जाया करता था। और फिर वो क्या किया करता था, he played many games with other creatures. तो वो अपने बाकी के जो फ्रेंड्स होते थे या और जो प्राणी होते थे उन क्रिएचर्स के साथ खुशी खुशी अपने गेम्स खेलता था। And went home to his mother just in time, और समय पर फिर घर पर अपनी माँ के पास चले जाया करता था। क्या करने के लिए, to hear the train whistle that brought his daddy home from Boston. अब ये जो कहानी में थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की ये नाम जो सुनने को मिल रहे हैं ना, ये एक्चुअली जैक जो है वो अपने साथ रिलेट कर कर बताता था कि जैक भी बॉस्टन में काम किया करता था, ट्रेन के थ्रू ट्रेवल किया करता था। तो जैसे होता है ना कि अगर फादर बाहर काम करने गए हों, आने वाले हैं घर पर, तो बच्चे को बेसिकली कहते हैं ना कि पापा आने वाले हैं, जाओ जाकर देखो कि कार का हॉर्न बजा या नहीं बजा। तो ऐसा ही कुछ केस आपको यहाँ पर स्टोरी के पॉइंट ऑफ व्यू से कह रखा है कि वो रॉजर क्रिएचर समय पर अपने घर चला जाया करता था। क्या सुनने के लिए, ट्रेन की विसल सुनने के लिए, ट्रेन की आवाज सुनने के लिए, जिससे उसे ये पता चल जाता था कि मेरे डैडी जो है वो बॉस्टन से अब घर आ रहे हैं, मतलब वो ट्रेन मेरे पापा को घर पर लेकर आ रही है। जैक डिस्क्राइब्ड देयर सपर। सपर का मतलब होता है, this is not super, this is supper. Supper का मतलब होता है भोजन या खाना। तो क्या होता था, जब जैक ऐसे कहानी सुनाया करता था जो को, तो वो यहाँ तक इस तरह की कहानी सुनाते सुनाते फिर वो कह देता होता कि खाने का वक्त हो गया, ठीक है। डिस्क्राइब देयर सपर मतलब खाने के बारे में जिक्र कर देता था कि अब खाने का वक्त हो गया, और जो स्टोरी हुआ करती थी वो वहाँ पर ही ओवर हो जाया करती थी, खत्म हो जाया करती थी, ठीक है।
Working his way through this scheme was especially fatiguing on Saturday. देखो फटीग का मतलब क्या होता है? फटीग का मतलब होता है थकान। तो यहाँ पर ये बता रहे हैं कि इस तरीके से काम करना, इस स्कीम, इस कस्टम के अकॉर्डिंगली काम करना जो था वो जैक के लिए शनिवार वाले दिन, मतलब सैटरडे वाले दिन के लिए बहुत ही ज्यादा, स्पेशली शनिवार वाले दिन बहुत ही ज्यादा थकान महसूस करने वाला काम हुआ करता था। बिकॉज क्यों हुआ करता था, रीजन भी आपको आगे बता रहे हैं। Because Jo never fell asleep in naps anymore, क्योंकि जो जो थी वो अब बड़ी हो रही थी, चार सालों की हो चुकी थी, और अब वो ये इवनिंग के वक्त वाली छोटी सी जो नैप होती है, छोटी सी झपकी जो होती है, वो नहीं लिया करती थी। होता है ना, हम ऐसे कहते हैं ना कि छोटा बच्चा है, अगर कुछ देर सो जाएगा तो हम अपना काम टाइम पर खत्म कर लेंगे। लेकिन जो जो थी उसके पापा उसे कहानी तो सुनाया करते थे, लेकिन अब वो वो कहानी सुनकर सोया नहीं करती थी। And knowing this made the rite seem futile. Futile का मतलब क्या होता है? फ्यूटाइल का मतलब होता है यूजलेस, बेकार। राइट का मतलब इसी एक्टिविटी, इसी कस्टम या इसी कहानी सुनाने की प्रक्रिया से है। तो यहाँ पर है कि और जैक को जब इस बात का एहसास होता कि जो तो सो ही नहीं रही है, तो मतलब सारी की सारी इस एक्टिविटी पर ना पानी फिर जाता था। मतलब वो ये कहता था कि मेरी ये सारी की सारी मेहनत तो यूं ही बेकार चली गई। ठीक है, तो अब क्या हुआ, दी लिटिल गर्ल, ब्रैकेट में देखो आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया गया है एक सिचुएशन को, फिर उसके बाद आगे स्टोरी को बढ़ा रहे हैं। The little girl not so little anymore, ज्यादा छोटी अब नहीं है। The bumps her feet made under the covers. Cover का मतलब क्या होता है? बेडशीट। देखो अगर आप सिंपली बेड पर बैठे हो, मतलब पूरे लेटे नहीं हो, लेटे भी अगर हो तो जब आप चादर ऊपर लेते हो, बेडशीट ऊपर लेते हो, तो आपके जो पैर होते हैं वो एक टेंट शेप सी बना लेते होते हैं ना। तो यहाँ पर आपको यही कह रहे हैं कि वो छोटी सी लड़की जो अब इतनी छोटी नहीं थी, उसके पैर जो थे जब वो बेडशीट ऊपर लेती थी, बेड की हाफ लेंथ तक वो पहुँच जाया करती थी। मतलब उसकी लंबाई बता रहे हैं आपको, कद बता रहे हैं कितना हो गया था कि जितना उनके बेड था हाफ तक वो चार साल की लड़की, वो चार साल की छोटी सी बच्ची आती थी और उसके पैर जो थे ना वो एक बम्प या एक हाइट सी क्रिएट कर दिया करते थे। और their double big double bed, उनका एक बड़ा सा मतलब डबल बेड था जिस पर वो लेटा करती थी। That they let her to be in for naps and when she was sick, जिस पर ज्यादातर उसके माता पिता मतलब जैक और उसकी वाइफ जो थे वो ज्यादातर तब जो को उस बेड पर लिटाते थे जब उसे नैप मतलब उसे नींद दिलवानी होती थी या जब वो बीमार हुआ करती थी। Had at last arranged herself, मतलब अब वो छोटी सी लड़की बेड पर लेट चुकी है। सिंपल सी बात आपको यहाँ पर ये कह रहे हैं। And from the way her fat face deep in the pillow shone in the sunlight sifting, sifting का मतलब है स्कैटरिंग, बिखर रही है, through the drawn shades. Drawn shades का मतलब यहाँ पर कर्टेन्स से है, पर्दों से है। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जिस बेड पर वो लेटी हुई है उस बेड पर पिलो पर उसने अपना फैट फेस, मोटा मुंह जो है वो, स्वीट सा फेस जो है वो रखा हुआ है। फिर उसके बाद उसके उस चेहरे पर कर्टेन्स से होती हुई थोड़ी थोड़ी बिखरती हुई सनलाइट जो है उसके चेहरे पर आकर चमक रही है। It did not seem fantastic that some magic would occur and she would take her nap like an infant of two. तो यहाँ पर ये कहते हैं कि ऐसा कोई प्रतीत नहीं होता है कि कोई मैजिक होगा और वो जैसे दो साल का एक छोटा बच्चा, एक इन्फेंट सो जाया करता है, अपनी नैप लेता है, कुछ इस तरीके से कि वो नैप लेगी, मतलब वो सो जाएगी। हर ब्रदर, अब यहाँ पर उसको उसके ब्रदर की भी इंफॉर्मेशन आपको दी जा रही है कि उसका भाई बॉबी जिसका नाम है वॉज टू, वो दो वर्षों का था, and already asleep with his bottle, और वो अपनी बॉटल के साथ। अब बॉटल क्या है, जैसे बच्चे को फीड देते हैं ना, बॉटल में डालकर दूध दे देते हैं कि पी लेगा दूध और फिर सो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ये बता रहे हैं कि उसके ब्रदर ने तो अपनी बॉटल के साथ नींद लेना शुरू कर दिया, मतलब उसने अपनी बॉटल पी ली है और वो सो रहा है। जैक आस्क्ड, अब जैक जो था उसने पूछा, Who shall the story be about today. अब वो जो से पूछ रहा है क्योंकि जो वेल सेटल हो चुकी है ना बेड में, तो जैक अपनी बेटी से पूछ रहा है कि आज तुम किसके बारे में कहानी सुनना चाहोगी, आज की कहानी किसके बारे में होनी चाहिए। अब क्योंकि आपको पता है कि मेन क्रिएचर रॉजर ही हुआ करता था, सिर्फ आगे का नाम चेंज हुआ करता था, एनिमल चेंज हुआ करता था, कभी फिश होता था, कभी स्क्विरल होता था, तो बिल्कुल इसी तरीके से अब है रॉजर। जो स्क्वीज्ड हर आईज शट, मतलब उसने कस के अपनी आंखें बंद करके रॉजर नाम लिया, एंड स्माइल, और मुस्कुराई भी, to be thinking she was thinking, मतलब जो वो सोच रही थी कि अब पापा कहानी सुनाएंगे, तो सोचते हुए, कुछ सोचते हुए, स्माइल करते हुए उसने बंद आंखों से ही, जोर से कसी हुई आंखों से ही रॉजर नाम लिया। हर आईज ओपन, आंखें खोली फिर उसने। हर मदर्स ब्लू, अब यहां पर इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि उसकी आईज अपनी माँ की आईज की तरह ही ब्लू कलर की थी। Skunk, she said firmly. Firmly का मतलब क्या होता है? फर्मली का मतलब होता है दृढ़, दृढ़ता से, तो मतलब डिटरमाइंड मैनर से, एक स्ट्रेट फॉरवर्ड मैनर से उसने कहा skunk. It is name of an animal. तो अब क्या बन गया नया क्रिएचर? रॉजर स्कंक। ठीक है, a new animal, they must talk about skunks at nursery school. तो ये अब जैक सोच रहा है कि अच्छा एक नया एनिमल तो हो सकता है, अब 4 साल की लड़की थी तो स्कूल तो जाती होगी ना, तो इसलिए उसके पिता ने ये सोचा कि अच्छा उसने ना अपने नर्सरी स्कूल में सुना होगा इस एनिमल के बारे में, स्कंक के बारे में, इसीलिए उसके दिमाग में ये स्कंक नाम आया है। Having a fresh hero momentarily stirred Jack to creative enthusiasm. अब क्योंकि हमें पता है कि भाई जैक तो 2 सालों से कहानी सुना सुना के उसका तो हेड एम्प्टी हो चुका था, तो जब उसे एक फ्रेश हीरो मिला अपनी स्टोरी के लिए, एक फ्रेश एनिमल का नाम मिला, तो उस मोमेंट के लिए, उस पल के लिए एक बार जैक जो था ना उसमें भी एंथुजियाज्म आ गया, मतलब उसमें भी एक जोश सा आ गया, नया जोश सा, स्टिर मतलब भर गया। तो ऑल राइट, वो कहता है चलो ठीक है, ही सेड, स्टार्ट करते हैं। वंस अपॉन अ टाइम, एक बार का समय था, in the deep dark woods. अब देखो आपने शायद पहले भी ये सुना हुआ हो आपकी अर्लियर क्लासेस में भी कि वुड्स जो होता है उसे फॉरेस्ट मतलब डिनोट किया जाता होता है। तो यहाँ पर भी वो ये कह रहे हैं कि एक घना जंगल था, there was a tiny little creature by the name of Roger Skunk, और उस जंगल में एक छोटा सा प्राणी रहा करता था जिसका नाम हुआ करता था Roger Skunk, and he smelled very bad. अब हमने क्या सुना था अभी अभी स्टार्टिंग में कि कोई क्रिएचर हुआ करता था और उसे कोई प्रॉब्लम हुआ करती थी, है ना। तो देखो आ गई ना प्रॉब्लम कि उसके साथ क्या प्रॉब्लम थी कि बहुत ही गंदी स्मेल आया करती थी उसमें से। यस जो सेड, तो अब बच्चा कहता होता ना हम या हाँ, तो ऐसा ही कुछ करते हुए जो ने यस कहा, ठीक है। अब आगे क्या हुआ, ही स्मेल्ड सो बैड कि उसमें से इतनी ज्यादा गंदी स्मेल आया करती थी that none of the other little creature, sorry little woodland. अब वुडलैंड का मतलब क्या है? फॉरेस्ट लैंड, है ना, मतलब जंगल के और जो क्रिएचर्स थे, जो प्राणी थे, वो उसके साथ would play with him, none of them, कोई भी उसके साथ नहीं खेला करता था। जो लुक्ड एट हिम सोलमनली। अब जो, जो कौन है? बेटी है। तो जो ने सोलमनली मतलब सीरियस सा होकर, होता है ना ऐसे, अगर हम किसी छोटे से बच्चे को कोई कहानी अगर सुनाते हैं तो वो छोटा बच्चा हमारे फेस को बहुत ही सीरियस से मैनर से देखता होता है और बहुत ही अजीब गरीब से सच मानते हुए एक्सप्रेशंस हमें देता होता है। तो ऐसे ही कुछ एक्सप्रेशंस जो थे वो जो के फेस पर आ रहे थे। शी हैडंट फोरसीन दिस, मतलब ऐसा तो उसने सोचा ही नहीं था, है ना, जो ने तो ऐसा सोचा ही नहीं था। तो आगे क्या है, whenever he would go out to play. अब जो जैक है वो कंटिन्यू कर रहा है, मतलब फादर जो है वो कंटिन्यू कर रहा है कि जब भी वो खेलने के लिए जाया करता था। अब यहाँ पर ना आपको थोड़ा सा जैक के साथ कनेक्शन बताया हुआ है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बॉस्टन का नाम जब आया था तब आपको बताया था कि जैक अपने साथ कुछ कुछ रिलेट कर देता था, तो यहाँ पर भी ऐसा ही कुछ आपको बता रखा है कि जैक कंटिन्यू करता है विद जेस्ट, मतलब उसी तरीके के एंथुजियाज्म से, उसी तरह के, के जील से, उसी तरीके के जोश जज्बे से वो अपनी स्टोरी को कंटिन्यू करता है। लेकिन क्या रिमेम्बर कर रहा है, क्या याद कर रहा है, सर्टेन ह्यूमिलेशंस। ह्यूमिलेशंस का मतलब होता है अपमान, ऑफ हिज ओन चाइल्डहुड। होता है ना कि हम अपने फ्रेंड्स के साथ जब खेलते हैं तो कई बार हमसे कुछ गलती हो जाती है, या कई बार होता है कि हमारे फ्रेंड्स हमें कहते हैं कि नहीं नहीं तूने, जैसे अगर मैं बहुत ही सिंपल सा कहूँ, तुम आज ब्रश नहीं कर कर आए, तुम्हारे मुंह से बहुत गंदी स्मेल आ रही है, हम नहीं तुम्हें खिलाएंगे, तो ऐसा होता है ना। तो मतलब सिंपल सा यहाँ पर जैक जो है वो अपने बचपन की कुछ अपमान याद करते हुए अपनी स्टोरी को कंटिन्यू करता है कि मेरे साथ भी ऐसा होता था कि मेरे फ्रेंड्स जो हैं वो मुझे कई बार खेलने के लिए मना कर देते थे। तो आगे वो कंटिन्यू करते हुए क्या कहता है, all of the other tiny animals would cry. तो बाकी के जो और छोटे प्राणी थे वो चीखते चिल्लाते, क्या कहते, ओहो here comes Roger stinky skunk. तो वो देखो वो आ रहा है रॉजर, जिसमें से स्टिंकी मतलब स्मेली सा स्कंक आ रहा है, जिसमें से कितनी गंदी सी स्मेल आ रही है। And they would run away, और फिर वो भाग जाया करते थे। And Roger skunk would stand there alone, और बेचारा रोजर स्कंक, रॉजर स्कंक जो है वो अकेला वहां खड़ा रह जाता था। And two little round tears would fall from his eyes, और उसकी छोटी छोटी आंखों में से दो आंसू जो हैं, मतलब छोटे छोटे आंसू जो हैं वो उसकी आंखों में से बह जाया करते थे, नीचे गिर जाया करते थे। अब देखो, अब होता है ना ऐसा कि कई बार अगर हम मूवीज में भी इमोशनल सीन देखते हैं तो हमें खुद भी रोना आ जाता होता है। तो अब ये तो चार साल की महज छोटी सी बच्ची थी, तो देखो यहाँ पर आपको नेक्स्ट लाइंस में उसके इमोशंस बता रखे हैं कि the corner of Joe's mouth drooped down. Drooped का मतलब क्या होता है, हैंग्ड डाउन, नीचे लटक गए। अब देखो अगर हम स्माइली फेस बनाते होते हैं, स्माइलिंग वाला, तो वो ऐसे होता है ना जिसमें हमारे ये कॉर्नर्स ऊपर की तरफ उठे होते हैं। लेकिन अगर हम सैड फेस बनाते हैं तो क्या होता है, तो ऐसा होता है, है ना, ये फेस नीचे की तरफ लटक गया। तो ये आपको कहा गया है drooped down. And her lower lip bent forward. अब इमेजिन कर कर देखो, जब एक छोटा बच्चा रोता है ना तो जो उसके लिप्स होते हैं ना, नीचे वाला जो लिप्स होता है वो बाहर निकाल लेता होता है, है ना। तो her lower lip bent forward as he traced with a forefinger. He अब ही कौन है? फादर है। तो फादर जो है, जो जो है वो उसके चेहरे पर ये ट्रेसिंग कर कर बताता है कि इस तरीके से उसकी आंखों में से आंसू निकलकर ये उसके ड्रूप्ड फेस से नीचे की तरफ आंसू जो थे वो टपक गए। ठीक है, along the side of her nose the course of one of Roger Skunk's tear, मतलब वो रास्ता बता रहे कि इस तरीके से आंखों में से पानी बहकर और उसके फेस से ऐसे होते हुए नीचे गिरा। Won't he see the owl? She asked in a high and faintly roughened voice. अब देखो फिर से याद करो, हमने अभी अभी एक बेसिक स्टोरी वाला कंसेप्ट सुना था ना, तो हमें पता था ना कि वो उल्लू के पास जाया करता था। तो अब जो जो थी, अब वो यही पूछ रही है अपने पापा से, वो क्या उसने आउल को नहीं देखा कि वो उल्लू के पास नहीं गया? कैसे कहा उसने ये बात? ये बात उसने ऊंची और मोटी सी आवाज में, मतलब भारी आवाज से, क्यों? क्योंकि वो रोने वाला बना हुआ था ना फेस, तो ऊंची और भारी सी आवाज में उसने कहा कि क्या वो आउल के पास नहीं गया? फिर क्या हुआ? Sitting on the bed beside her. अब जो जो था, मतलब जो फादर था, वो उसी के साथ बेड पर साथ में बैठा था। Jack felt the covers tug as her legs switched tensely. मतलब जैक ने महसूस किया कि कवर्स, अभी अभी बताया था ना बेडशीट्स, तो जैक ने महसूस किया कि जैसे जो जो थी वो अपनी लेग्स को स्विच, मतलब इधर उधर हिला रही थी टेंस मैनर में, तो उसने ये महसूस किया कि जो बेडशीट्स है ना वो टग हो रही हैं, मतलब खिंच रही हैं। तो he was pleased with this, उसे ये देखकर खुशी सी महसूस हुई। क्यों? Moment he was telling her something true, something she must know. तो मतलब जो, जो जैक था ना, उसे ये पल, इस तरह की क्यूरियोसिटी, इस तरह की एक टेंस बिहेवियर देखकर जो का बहुत ही ज्यादा एक प्लेजेंट महसूस हुआ। क्यों? क्योंकि वो जो उसे बता रहा था वो एक्चुअली कुछ था जो सच्चाई भरा था, मतलब इमोशन था ना, एक इमोशन वाली फीलिंग थी ना कि जब हमारे साथ बुरा होता है तो हमें उदास महसूस होता है, हमारे लिप्स जो है वो ड्रूप डाउन हो जाते हैं, हमारा स्माइली फेस जो है वो एक लटका हुआ फेस बन जाता होता है, आई, आईज से टीयर्स निकलने शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो जैक था वो ये महसूस कर रहा था कि हाँ, जो को इस इमोशन के बारे में भी पता होना चाहिए। तो उसे इस बात को जानकर खुशी महसूस हुई कि वो जो कुछ भी बता रहा है आज अपनी बेटी को वो एक्चुअली कुछ है जो समथिंग ट्रू है। And had no wish to hurry on, और वो जल्दी नहीं करना चाहता था, वो चाहता था कि उसकी बेटी जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से इस इमोशन को समझे। But downstair ए चेयर स्क्रैप्ड, मतलब नीचे, नीचे से एक आवाज आई जिससे क्या पता लगा कि एक चेयर जो है ना उसे स्क्रैप किया जा रहा है, मतलब घसीटा जा रहा है, चेयर के घसीटने की आवाज उसे सुनाई दी। एंड ही रियलाइज्ड, अब ही किसके लिए यूज हुआ है, जैक के लिए। तो जैक ने ये महसूस किया, जैक ने ये जाना, he realised he must get down to help Clare paint the living room woodwork. अब यहाँ देखो, यहाँ पर आपको जैक की वाइफ या आप ये कह सकते हो जो कि माँ का जिक्र है कि उससे उस चेयर के स्क्रैप, चेयर के खिसकने की वजह आवाज से ये पता चला, उसने ये महसूस किया कि उसे नीचे जाना चाहिए और क्लेयर की मदद करनी चाहिए, क्योंकि वो लिविंग रूम में, मतलब बेसिकली नीचे का जो कमरा था वहां का जो वुडवर्क था उस पर वो पेंट कर रही है, तो उसे मेरी मदद की जरूरत है, मुझे जल्दी से मतलब स्टोरी कंप्लीट कर कर जल्दी से बेटी को सुलाकर नीचे जाना है। Well he walked along very sadly and came to a very big tree. अब कहानी में फिर से वापस आ गए हैं, तो जो, जो जैक है वो क्या सुनाता है कि खैर वो सैडली, क्योंकि वो सैड था ना, जो रॉजर था उसके साथ कोई खेल नहीं रहा था, तो वो एक सैडली मैनर में आगे बढ़ता है, चलकर जाता है और एक बहुत बड़े पेड़ के पास पहुंचता है। And in the tip top, tip top मतलब बिल्कुल ही ऊपर, ऑफ द ट्री, पेड़ के बिल्कुल ऊपर वाले हिस्से में वॉज एन एनॉर्मस, एनॉर्मस का मतलब होता है बड़ा, बहुत बड़ा, वाइज आउल, ओल्ड आउल, तो एक बहुत ही बुजुर्ग और समझदार उल्लू था। गुड, अच्छा, जो, जो थी उसने ये जवाब दिया। Mister Owl, Roger Skunk said, all the other little animals run away from me because I smell so bad. तो उसने अपनी ये प्रॉब्लम बताई कि सभी जो जानवर हैं वो भाग जाते हैं क्योंकि मुझसे बहुत गंदी स्मेल आती है। So you do, the old, the owl said. तो आउल ने कहा कि हाँ ऐसा ही है, वेरी वेरी बैड, बहुत बहुत गंदी स्मेल है। व्हाट कैन आई डू, मैं क्या कर सकता हूँ, Roger Skunk said and he cried very hard. और ऐसा कहते हुए वो बहुत ही जोर जोर से रोने लगा। दी wizard, the wizard, Joe shouted. अब देखो फिर से, क्योंकि वो छोटी सी बच्ची थी, जैसे उसने आउल आउल पहले बोला था, बिल्कुल इसी तरीके से अब फिर से वो शाउट करते हुए, चीखते चिल्लाते हुए, एंड सैट राइट अप, और उठ के बैठ गई। और क्या चीख रही थी कि विजर्ड की बारी आ गई, विजर्ड की बारी आ गई। वो कहेगा कि विजर्ड के पास जाओ, विजर्ड के पास जाओ। एंड और जैसा उसने जब ये किया कि मतलब जब वो एकदम अचानक से अपने बेड से अपनी बेडशीट्स को, कवर्स को साइड पर करते हुए जब उठी, तो a little golden book spilled from the bed, की बेड पर जो एक छोटी सी सुनहरे रंग की किताब पड़ी थी वो नीचे गिर गई। नाउ जो daddy is telling the story, do you want to tell daddy the story? तो जो जैक है वो क्या कहता है, अब जो डैडी आपको कहानी सुना रहे हैं, पापा आपको कहानी सुना रहे हैं, क्या आप पापा को कहानी सुनाना चाहते हो? मतलब वो बीच बीच में बोल रही थी ना विजर्ड विजर्ड, तो आप कहानी सुना रहे हो या डैडी आपको कहानी सुना रहे हैं, है ना। तो ऐसा कहते हुए जैक ने कहा। तो जो ने क्या कहा, नो यू मी, नहीं नहीं मैं नहीं, आप मुझे कहानी सुनाओ। Then lie down and be sleepy. तो जो जैक था उसने क्या कहा, तो चुपचाप लेट जाओ और सोने की कोशिश करो, क्योंकि मेन जो एम था जैक का वो तो यही था ना कि उसने अपनी बेटी को कहानी सुनाते सुनाते सुलाना था। तो her head relapsed on to the pillow and she said out of your head. तो उसने क्या कहा, जो ने क्या कहा, जो बेसिकली पहले उसने क्या किया कि वो फिर से दोबारा से पिल्लो पर ही गिर पड़ी, मतलब सोने के लिए कोशिश कर रही थी, और उसने क्या कहा कि अब आप सोचो, आप अपने दिमाग में से सोचकर फिर मुझे कहानी सुनाओ। Well the owl thought and thought, at last he said why don't you go to see the wizard. तो होता है ना एक्शंस के साथ सुनाते होते हैं कहानी बच्चों को, तो कहता है खैर जो उल्लू था उसने सोचा सोचा और अंत में ना उसने काफी सोचने के बाद कहा कि तुम विजर्ड के पास, तुम जादूगर के पास क्यों नहीं जाते हो डैडी? तो फिर उसने कहा जो ने कि पापा व्हाट। अब फिर से बच्चे के दिमाग में सवाल चल रहे थे, तो जो जैक ने कहा कि क्या बात है, क्या पूछना चाहती हो? तो देखो क्या सवाल किया है उस छोटी सी बच्ची ने, आर मैजिक स्पेल्स रियल? क्या सच में जादुई मंत्र होते हैं? This was a new phase just this last month. मतलब अभी कुछ ही वक्त हुआ था, लास्ट मंथ से ही एक ही महीना हुआ था कि ये ना एक नया फेज शुरू हुआ था, नया पड़ाव शुरू हुआ था जो की लाइफ का, और वो पड़ाव क्या था, अ रियलिटी फेज। होता है ना कि पहले बच्चा छोटा होता है, ना समझ होता है, उसे जिंदगी की परख नहीं होती है, सही गलत का एहसास नहीं होता है, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता चला जाता है उसे जिंदगी की रियलिटीज के बारे में पता चलता जाता है। तो अब ऐसा ही कुछ केस जो था वो जो के साथ हो रहा था। अब देखो क्या हुआ। When he told her spider e- spiders eat bugs, she turned to her mother and asked, do they really? तो मतलब अब वो जानने की हर चीज में सवाल किया करती थी कि जब उसके पापा ने उसे एक बार ये कहा था कि जो स्पाइडर्स मतलब जो मकड़ियां होती हैं वो बग्स खाती हैं, कीड़े मकोड़े खाती हैं, तो वो इस बात की सच्चाई जानने के लिए अपनी मदर के पास गई थी। और जब क्लेयर ने, फिर से देखो क्लेयर मतलब जब मां ने ये कहा था कि God was in the sky and all round them, कि भगवान जो है वो आसमान में है और हम सबके आसपास भी है, तो she turn to her father, फिर वो अपने फादर की तरफ मुड़ी थी, and insisted with a sly yet eager smile, is he really?
तो जोर देती हुई, शर्माती हुई, एक ईगर सी मतलब उत्सुकता वाली स्माइल देती हुई वो अपने फादर से ये पूछा करती थी कि क्या सच में ऐसा है कि भगवान आकाश में है, आकाश में रहते हैं भगवान और हम सबके आसपास भी हैं। तो मतलब जो की लाइफ का एक ऐसा फेज शुरू हो रहा था कि जब फादर कुछ कहते थे तो वो मदर से जाकर उसका रियलिटी चेक किया करती थी। बिल्कुल इसी तरीके से जब मदर कुछ कहा करती थी तो वो फादर के पास जाया करती थी। ठीक है, मतलब बीच बीच में वो इस तरह के सवाल जैक से कर रही थी। तो देखते हैं कि जैक ने आगे क्या कहा। They are real in stories. अब देखो जो मेन क्वेश्चन हमारी स्टोरी के अकॉर्डिंगली था वो था आर मैजिक स्पेल्स रियल। तो जैक ने ये ये जवाब दिया था, लेकिन कैसे दिया था देखो, कर्टली। कर्टली का मतलब होता है जब रूखेपन से हम एकदम मतलब थोड़ा सा रूड सा होकर जब जवाब देते होते हैं, तो जैक ने कहा कि कहानियों में ना ये सच ही होते हैं। She had made him miss a beat in the narrative. Miss a beat in a narrative का मतलब यहाँ पर सिंपली है कि एक्चुअली ना जैक को ना उसने ऑफ द ट्रैक कर दिया था कि जो कहानी जैक सुना रहा था, जो वो नरेट कर रहा था, बीच बीच में से ऐसे सवाल कर कर उसे अटका करना, जो ने उसे ऑफ द ट्रैक कर दिया था। मतलब अब जैक जो था उसे फिर से दिमाग पर जोर डालकर सोचना पड़ेगा कि मैं आगे वाली कहानी और क्या बनाऊं, कैसे बनाऊं। दी आउल सेड, तो अब कहानी फिर से शुरू होती है और जैक क्या कहता है कि जो वो आउल था, जो वो उल्लू था, उसने क्या कहा, go through the dark woods, मतलब घने जंगल में से आगे जाना, अंडर दी एप्पल ट्री, पेड़ के नीचे, कौन से एप्पल के पेड़ के नीचे, इनटू दी स्वैम्प, स्वैम्प का मतलब होता है दलदल, ओवर दी क्रिक, और क्रिक के ऊपर से। अब व्हाट इज अ क्रिक, अब फिर से उसने पूछा बीच में अटकाकर जो ने कि क्रिक क्या होता है। अ लिटल रिवर, मतलब उसने क्या जवाब दिया कि क्रिक का मतलब एक छोटी सी नदी है। ओवर द क्रिक, नदी के ऊपर, and there will be the wizard's house, की वहां पर ऊपर किसका, जादूगर का घर होगा। And that's the way Roger Skunk went, तो मतलब जैसा रास्ता आउल ने बताया था उस रास्ते से होते हुए गुजरते हुए रॉजर स्कंक जो था वो चला गया। एंड प्रेटी सून, और कुछ ही देरी में, ही came to a little white house, तो वो एक छोटे से सफेद घर के पास पहुंच गया। And he rapped on the door, मतलब उसने दरवाजा खटखटाया। Jack rapped on the window sill, तो उसने खिड़की की जो चौखट होती है उसे भी खटखटाया, मतलब उसने दरवाजा भी खटखटाया और उसने खिड़की को भी खटखटाया। And under the covers Joe's tall figure clenched in an infantile thrill. देखो अब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर है कि एक साइड पर तो जो के फादर उसे कहानी सुना रहे थे और दूसरी साइड पर जो जो प्रतिक्रिया दे रही थी कवर्स के अंदर, मतलब बेडशीट्स के अंदर, जो एक थ्रिल, एक सस्पेंस का माहौल सा क्रिएट हो रहा था कि अब क्या होगा, अब क्या होगा, तो वो इनफैंट, वो बच्चों की तरह एक थ्रिल, एक सस्पेंस शो कर रही थी। कहां पर? जिस बिस्तर पर वो लेटी थी, जो बेडशीट उसने ओढ़ी हुई थी उसके अंदर। And then a tiny little old man came out. तो जब दरवाजा खटखटाया गया था तो एक छोटा सा और ओल्ड मैन, बुजुर्ग व्यक्ति बाहर आया, with a long white beard, सफेद उसकी दाढ़ी थी, and a pointed blue hat, और उसने एक पॉइंटेड मतलब एक नोकीली सी चोंच वाली ब्लू कलर की हैट पहनी हुई थी। एंड सेड, मैं आपको एक बार शो कर देती हूँ कि किस तरह का वो विजर्ड दिखने वाला था, कुछ इस तरह का, ठीक है। तो उसने क्या कहा? एंड सेड, उसने कहा, ए व्हाट्स व्हाट्सर वांट, मतलब ओह क्या है, क्या चाहिए, यू स्मेल ऑफुल, कि तुमसे कितनी गंदी स्मेल आ रही है, गंध आ रही है, बदबू आ रही है। The wizard's voice was one of Jack's own favourite effects. अब विजर्ड की जो आवाज निकाली गई थी वो जैक जो था, मतलब वो अपने एक स्पेशल इफेक्ट्स के थ्रू उसे बहुत पसंद आती थी वो ओल्ड मैन वाली आवाज निकालना। He did it by scrunching up his face and somehow winning through his eyes. मतलब वो इस तरीके की जो आवाज निकाला करता था ना, वो अपने फेस को सिकुड़कर, या मतलब जैसे कई बार होता है ना कि हम अगर कुछ खाना खाते हों तो हमारे मुंह में अगर कुछ है, हम कुछ चबा रहे हैं, तो उस वक्त एक भारी सी आवाज प्रोड्यूस होती है, तो कुछ इस तरीके से। और आंखों में नमी लाकर, आंखों में रोने वाली एक्टिंग सी कर कर, आंखों में पानी सा लाकर जो वो ये आवाज निकाला करता था, वो जैक की फेवरेट इफेक्ट हुआ करते थे। He felt being an old man suited him, मतलब उसे ऐसा लगता था कि अगर उसे कभी एक्टिंग करने का मौका मिले तो ना एक ओल्ड मैन की एक्टिंग जो है वो उसे बेस्ट सूट करती है। I know it, Roger Skunk said. तो मतलब अब फिर से हमारी स्टोरी पे बैक आते हुए तो देखो उस विजर्ड ने क्या कहा था कि तुमसे बहुत ही गंदी स्मेल आ रही है, तो रॉजर स्कंक ने क्या जवाब दिया कि I know it, मुझे पता है कि बहुत गंदी स्मेल है, and all the little animals run away from me, और जो बाकी सब छोटे छोटे एनिमल्स हैं, क्रिएचर्स हैं, वो मुझसे दूर भाग जाते हैं। The enormous wise owl said you could help me, तो वो मुझे वो बड़े बुजुर्ग और समझदार आउल ने ये कहा है कि आप मेरी मदद कर सकते हो। उसने ये जवाब विजर्ड को दिया। तो आज के सेशन के लिए मैं सिर्फ इतना ही कवर करूंगी। तो मुझे उम्मीद है कि यहां तक आपको समझ में आ गया बहुत अच्छे से। तो चलिए अगले सेशन में, नेक्स्ट सेशन में हम देखेंगे कि क्या वाकई में वो विजर्ड जो है वो उसकी मदद करता है या नहीं करता है।
तब तक के लिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, शेयर कीजिए वीडियोस को, लाइक कीजिए वीडियोस को, अपने कमेंट भी जरूर कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। Thank you so much and have a nice day.